सो हेलो बच्चा क्या हाल चाल एक नंबर। और आपके सामने हाजिर हैं आपके गब्बर सर। तो गब्बर सर आए हैं और आज ऐसा चीज करने वाले हैं हम लोग जिसे देखकर बच्चे बहुत ही खुश हो जाएंगे। जी हां, आपके कोर्स का accounting for share capital chapter, वो भी 10 से 15 मिनट में बिना किसी टॉपिक को स्किप करे, सारे टॉपिक करते हुए समझते हुए फटाफट से स्टार्ट करेंगे accounting for share capital. देखो बच्चा जी, accounting for share capital का मतलब क्या होता है? जितनी भी हमारी कंपनीज हैं, कैपिटल का मतलब क्या होता है? वो पैसा जो मालिक लगाता है। अब हम क्या कर रहे हैं, अपनी कैपिटल के छोटे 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 टुकड़े कर रहे हैं, जिसको हम कह रहे हैं शेयर्स। वो शेयर्स हम पब्लिक को दे रहे हैं, उनसे पैसा ले रहे हैं और बदले में उनको हम कुछ परसेंटेज की ओनरशिप, मालिकाना हक भी देंगे। और कैपिटल कौन लगाता है? मालिक लगाता है। तो देखिए शुरुआत करते हैं। जब भी कंपनी शेयर्स निकालती है तो कंपनी जब शेयर निकालेगी तो या तो सारा का सारा पैसा एक बार में ले लेगी और सारे के सारे शेयर्स एक बार में दे देगी, या वो इंस्टॉलमेंट में शेयर देगी और इंस्टॉलमेंट में भी शेयर लेगी। जब भी हमारी कंपनी एमओए बनाती है, यानी कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, वहां पर वो लिख देती है कि हम कितने शेयर मैक्सिमम लेंगे, जैसे ऑथराइज, इशू, सब्सक्राइब। ऑथराइज यानी कि मैक्सिमम जब जरूरत पड़ने पर हम कितने शेयर मार्केट से ले सकते हैं, वो हमारी होती है ऑथराइज share capital. पहली बार जब हमने शेयर निकाले वो हमारे इशू share capital, और पब्लिक ने कितने सब्सक्राइब कर लिए वो हमारा सब्सक्राइब कैपिटल, और सब्सक्रिप्शन हमारा 90% होना ही होना चाहिए जितने हमने शेयर्स निकाले हैं। अब जब कंपनी मोस्टली केस में इंस्टॉलमेंट में ही शेयर्स निकालती है, जिसको हम application, allotment, first call, final call के रूप में देखते हैं। एप्लीकेशन अलॉटमेंट तो चाहे एक साथ निकाले या इंस्टॉलमेंट निकाले, ये तो कॉमन रहेगा। एप्लीकेशन का मतलब कंपनी के पास शेयर की एप्लीकेशंस आ रही हैं, अलॉटमेंट का मतलब आपने पब्लिक को शेयर अलॉट करे हैं। यहां पर आपको क्लियर कंसेप्ट को ध्यान रखना है और आप हर एंट्री को अच्छे से कर सकते हो। क्लियर का मतलब सी से कैपिटल, एल से लायबिलिटी, ई से एक्सपेंस, ए से एसेट्स, आर से रेवेन्यू या इनकम। अब कब क्या बढ़ेगा तो क्या होगा और कब क्या घटेगा तो क्या होगा, वो आपको याद रखना है। जब भी हमारी कैपिटल बढ़ेगी क्रेडिट साइड जाएगी, घटेगी डेबिट साइड जाएगी। क्लियर में C L R, C L R में सेम रूल चलता है, लायबिलिटी बढ़ेगी क्रेडिट साइड, घटेगी डेबिट साइड। एसेट्स और एक्सपेंसेस में उल्टा हो जाता है, एसेट्स बढ़ेगी डेबिट साइड, घटेगी क्रेडिट साइड, एक्सपेंस बढ़ेंगे डेबिट साइड, घटेंगे क्रेडिट साइड। तो जब आप इन सब की एंट्री पास करते हो, जैसे कि application, allotment, first call, final call, जो भी है, एप्लीकेशन पर सबसे पहले पैसा आता है, बाद में शेयर जाता है। बाकी सारे केस में पहले शेयर जाएगा, बाद में पैसा आएगा। तो जब हमारे पास पैसा आ रहा है, पैसा यानी कि एसेट्स, एसेट्स आ रही है तो एसेट्स इंक्रीज होगी, एंट्री क्या होगी? Bank account debit to share application. Sir share application को क्रेडिट क्यों किया? क्योंकि अभी हमने डायरेक्ट शेयर नहीं दिए हैं, हमने शेयर्स की एप्लीकेशन को रखा हुआ है।
दूसरी entry share application account debit to share capital, यहां पर हमारी कैपिटल इंक्रीज हुई इसलिए share capital को क्रेडिट किया और जो शेयर एप्लीकेशन में शेयर डाले थे उसको वहां से हटा दिया। तो पहली एंट्री क्या होगी, bank account debit to share application, पैसे आने की, और दूसरी entry share application to share capital, share जाने की। बाकी सारे केस में पहले हमारे पास शेयर जाएगा बाद में पैसा आएगा, यानी कि एप्लीकेशन की जो दूसरी वाली एंट्री थी वो इस केस में पहले होगी और जो पहली वाली एंट्री थी वो इस केस में दूसरी होगी। यानी बात करी जाए अलॉटमेंट की, पहले एंट्री क्या होगी, share allotment account debit to share capital, दूसरी entry bank account debit to share allotment. कभी-कभी हम क्या करते हैं, कभी-कभी हम शेयर को प्रीमियम पर इशू करते हैं, यानी कि दस रुपए की फेस वैल्यू है, हम आपसे बारह रुपए ले रहे हैं, तेरह रुपए ले रहे हैं, तो ये जो दो या तीन रुपए एक्स्ट्रा ले रहे हैं इसको हम सिक्योरिटी प्रीमियम के रूप से देखते हैं। अब इसे कहां डालते हैं, जहां आपने शेयर की एंट्री करी है वहीं पर सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा। सपोज अलॉटमेंट की शेयर वाली एंट्री में आपने एंट्री पास करी, share allotment account debit to share capital. अब ये जो share capital जहां जहां जाएगा वहां वहां सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा। तो आगे बढ़ते हैं, यहां पर आपसे दे रखा है पैसा आएगा तो बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे और पैसा जाएगा तो बैंक अकाउंट को हम लोग क्रेडिट करेंगे। ज्ञान की बात आपके लिए यह है, एप्लीकेशन पर पहले पैसा आता है बाद में पैसा जाता है, सॉरी पहले पैसा आता है बाद में शेयर जाता है, यानी कि बैंक अकाउंट डेबिट पहली entry to share application money, share जाएगा तो share capital account credit, share आएगा तो share capital account debit. Sir आएगा कब? जब भी हमारी पब्लिक जो है हमारे शेयर्स का पैसा नहीं देती है तो हम क्या करते हैं, उनके शेयर कैंसिल कर देते हैं। उस केस में हमारी share capital डिक्रीज हो रही है, जिसके हम एंट्री करते हैं share capital account debit to जिसका पैसा नहीं दिया और टू शेयर forfeiture. हम पैसा मांग रहे हैं लेकिन पैसा नहीं आ रहा, उसको हम बोलते हैं कॉल्स इन एरियर। जो बैंक वाली एंट्री होती है उसमें हम इसको शो करते हैं bank account debit calls in arrear account debit to share first call या जिसका पैसा नहीं आया। अगर आपके बार-बार मांगने पर उस पर्सन ने आपको पेमेंट नहीं करा है तो आपके शेयर जो है वो आप फॉरफिट कर सकते हो, यानी कैंसिल कर सकते हो, जिसकी एंट्री होती है share capital account debit. Sir share capital account को डेबिट क्यों करा? क्योंकि जब आप शेयर को कैंसिल करोगे तो share capital क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है तो डेबिट। और टू जिसका पैसा नहीं दिया, लाइक शेयर अलॉटमेंट का नहीं दिया, शेयर फर्स्ट कॉल का नहीं दिया, वो यहां आ जाएगा। और टू शेयर forfeiture, forfeiture यानी कि ये आपके लिए एक बेनिफिट है, यानी कि वो पैसा भी आता है जो दे दिया और वो पैसा भी आता है जो नहीं दिया। तो जो नहीं दिया वो शेयर एप्लीकेशन या अलॉटमेंट जो भी आपको दिया होगा उस पर आएगा, और जो दे दिया वो आता है शेयर forfeiture में। अब अगर उस पार्टी ने पैसा दिया तो शेयर को आप दोबारा से रीशूट करोगे, रीशूट करोगे तो एंट्री क्या होगी, bank account debit to share capital. But आपको यहां पर देखना पड़ेगा कि उसने पूरा पैसा यानी कि पूरे शेयर रीशूट हुए हैं या कुछ हुए हैं। अगर पूरे हुए हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कुछ हुए हैं तो हम एक फॉर्मूला लगाते हैं, जो अमाउंट यहां शेयर फॉरफिटेड में होता है वो upon number of share forfeited multiplied by number of share reissued. ऐसा करने से जो आपके शेयर फॉरफिटेड हैं वही आपके कन्वर्ट हो जाते हैं जो रीइश्यूड हुए हैं आपके, ठीक है। नोट्स उम्मीद है आपको पसंद आएगा। शेयर एप्लीकेशन पर पहली एंट्री क्या आएगी? शेयर एप्लीकेशन पर पहली एंट्री बैंक वाली होगी, अलॉटमेंट पर पहली एंट्री शेयर को देने वाली होगी, ठीक है। देखो फर्स्ट कॉल सेम अलॉटमेंट जैसा, अलॉटमेंट में पहला क्या हुआ था? शेयर वाली एंट्री, फर्स्ट कॉल में भी पहले शेयर वाली एंट्री, सेकंड कॉल में भी पहले शेयर वाली एंट्री और फाइनल कॉल में भी पहले शेयर वाली एंट्री, यानी शेयर जाने वाली एंट्री और दूसरी वाली पैसा आने वाली एंट्री होती है। सिक्योरिटी प्रीमियम बेटा क्या होगा? ज्ञान की बात, अगर किसी पर बोला ना हो तो अलॉटमेंट पर प्रीमियम लेंगे। अगर आपसे क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि प्रीमियम किस पर है तो आपको प्रीमियम हमेशा किस पर लेना है? अलॉटमेंट पर लेना है। share capital के साथ प्रीमियम जुड़ा हुआ है, इसको हम कैपिटल का पार्ट मान सकते हैं, अपने लिए इनकम मान सकते हैं। इनकम बढ़ेगी तो हमारी कहां जाती है? क्रेडिट साइड, घटेगी तो कहां जाएगी? डेबिट साइड। इसको जब हम बोनस शेयर इशू करते हैं, जब हम प्रीलिमिनरी एक्सपेंस को राइट ऑफ करते हैं, तब इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम। बट यहां पर आपको क्वेश्चन आ जाता है कभी-कभी ओवर सब्सक्रिप्शन वाला। ओवर सब्सक्रिप्शन वाला मतलब जहां पर कंपनी ने जितने शेयर्स निकाले उससे ज्यादा शेयर्स मांग लिए। ऐसे केस में क्या करेंगे सर? ऐसे केस में हम लोग या तो पैसा वापस कर देंगे या हम शेयर्स को एडजस्ट कर देंगे। अगर वापस करते हैं तो जब पैसा आ रहा था तो एंट्री कर रहे थे bank account debit to share application, जा रहा है तो क्या एंट्री करेंगे? Share application account debit to bank account. अगर आपने एडजस्ट किया है तो पैसा तो जा नहीं रहा, एप्लीकेशन का पैसा एडजस्ट हो रहा है शेयर अलॉटमेंट पर, यानी कि इसकी एंट्री क्या हो जाएगी? Share application account debit to share allotment, share application account debit to share allotment. इस तरीके से हम इसको एंट्री कर देंगे। कॉल्स इन एरियर, किसी ने पैसे नहीं दिए तो पैसे देने वाली एंट्री में डेबिट कर देंगे। अगर किसी पर्सन ने आपके कुछ शेयर्स का पैसा नहीं दिया है तो जो बैंक वाली एंट्री आप कर रहे होंगे उसी में आपका कॉल्स इन एरियर शो होगा डेबिट साइड में, bank account debit, calls in arrear account debit to share first call. Next, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आप पैसा नहीं ले रहे हो, आप शेयर दे रहे हो, बदले में पैसा नहीं ले रहे हो। हो सकता है आपने उसकी एसेट्स परचेस करी है और हो सकता है आपने उसका पूरा का पूरा बिजनेस परचेस कर लिया। जब आपने उसकी एसेट्स परचेस करी तो आपके पास एसेट्स आ रहा है, यानी एसेट्स इंक्रीज हो रही है। पहली एंट्री आपने पास करी sundry assets account debit to vendor account. Vendor कौन होता है? जिससे हम एसेट्स खरीदते हैं। एसेट्स आएगा, डेबिट हुआ है, जिससे खरीदा वो क्रेडिट हुआ है। भाई जिससे खरीदा तो हमारे लिए लायबिलिटी बन गई, लायबिलिटी भी बढ़ रही है और एसेट भी बढ़ रही है। अब इन वेंडर को हम शेयर देंगे तो हमारी क्या होगी? लायबिलिटी कम होगी और share capital बढ़ेगा। तो दूसरी entry vendor account debit to share capital. But कभी-कभी जब आप पूरा बिजनेस परचेस करते हो तो सारी एसेट्स और सारी लायबिलिटी आ गई, सारी एसेट्स को डेबिट करते हो, सारी लायबिलिटी को क्रेडिट करते हो। तो जब डेबिट का बैलेंस क्रेडिट बैलेंस से ज्यादा आ रहा है तो क्रेडिट में बैलेंस करते हैं कैपिटल रिजर्व, क्योंकि ये हमारा फायदा है, हम पे एसेट ज्यादा आई है और लायबिलिटी कम आई है। जब लायबिलिटी ज्यादा होती है यानी कि क्रेडिट का बैलेंस ज्यादा है तो डेबिट में हम डालते हैं हमारा गुडविल।
उसके बाद ये मैंने आपको forfeiture की जो मैंने अभी एंट्री बताई थी वो है share capital अकाउंट को डेबिट करेंगे क्योंकि हम शेयर कैंसिल कर रहे हैं, share capital कम हो रही है। सिक्योरिटी प्रीमियम, अगर जिसका पैसा उसने पेड नहीं करा है उस पर प्रीमियम भी शामिल था तो यहाँ पर सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट करेंगे। मान लो अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया तो अलॉटमेंट, मान लो फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया तो फर्स्ट कॉल, मान लो शेयर forfeiture का पैसा नहीं दिया तो शेयर forfeiture. सिक्योरिटी प्रीमियम जब डेबिट होगा हमने उसका पैसा नहीं दिया जिस पर प्रीमियम था। सारे के सारे चीज बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करे हैं, ये नोट्स आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेंगे। ये forfeiture की entry. Then reissue of share, अगर आपने जो शेयर फॉरफिट हुए उसको रीइश्यू करा तो रीइश्यू हो सकता है, आप पार पर करो, डिस्काउंट पर करो या प्रीमियम पर करो। पार पर करोगे तो ये एंट्री होगी bank account debit to share capital, जो अमाउंट forfeiture वाली एंट्री में शेयर फॉरफिटेड में था वही कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा, एंट्री हो जाएगी share forfeiture account debit to capital reserve, यानी कि एक फायदा है। अगर डिस्काउंट पे करा है तो bank account debit share for, यानी कि जो आपका फायदा है वो कम होगा, तो वो जो कम हो रहा है वो शेयर forfeiture में डेबिट हो रहा है, यानी एंट्री होगी bank account debit share forfeiture account debit to share capital. यहां पर जो शेयर forfeiture में अमाउंट है और forfeiture वाली एंट्री में जो शेयर forfeiture अमाउंट है दोनों माइनस करके कैपिटल रिजर्व में जाएगा और प्रीमियम पर कुछ नहीं होगा, bank account debit to share capital to security premium, यानी मोस्टली केस में आपको डिस्काउंट वाली एंट्री देखने को मिलेगी। नेक्स्ट, ये आपकी प्रीमियम वाली एंट्री है और ये जो पैसा लास्ट में आप कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं जो हमको बेनिफिट हुआ है। उसके बाद ये आपके ज्ञान की बात है ओवर सब्सक्रिप्शन वाली जो मैंने भी आपको एंट्री बताई थी, लेकिन कभी-कभी ओवर सब्सक्रिप्शन में आपको क्या होता है, ओवर सब्सक्रिप्शन में आपको अलॉटेड और अप्लाइड निकालने पड़ते हैं कि हमने उसको इतने शेयर अलॉट करे, अब उसको आपने अलॉटेड निकालने पड़ेंगे, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, अगर आप अलॉटेड निकाल रहे हो, अप्लाइड दे रखा है, अलॉटेड का मतलब कम वाले, अप्लाइड का मतलब ज्यादा वाले, कम वाले यानी कि कितने शेयर्स पब्लिक को आपने दिए, अप्लाइड का मतलब टोटल शेयर पब्लिक ने कितने मांगे थे रिटर्न को हटाने के बाद। तो अगर आप अलॉटेड शेयर निकाल रहे हो यानी कम वाले निकाल रहे हो तो जितने शेयर हमने पब्लिक को दिए वो ऊपर, जितने शेयर पब्लिक ने मांगे थे वो नीचे, मल्टीप्लाइड बाय जितने शेयर अप्लाइड के दे रखे हैं। यही फॉर्मूला अप्लाइड अलॉटेड दोनों में होता है। इसको समझाने के लिए मैंने टोटल पूरा लिया हुआ है, total number of share applied upon total number of share allotted into number of share allotted. ये पूरा फॉर्मूला है जिससे आप अप्लाइड और अलॉटेड को कैलकुलेट करते हो, ठीक है, पूरा अमाउंट के साथ लिया गया है। देन इस चैप्टर में आपका ऐसा कंसेप्ट जिसको हम बोलते हैं बायबैक। बायबैक का मतलब होता है कंपनी अपने ही शेयर मार्केट से बायबैक कर रही है, खरीद रही है, यानी कि अपनी share capital को कम कर रही है। तो जब भी कंपनी बायबैक करती है तो जाहिर सी बात है कुछ पैसा जाएगा या तो रिजर्व में से जाएगा, तो कंपनी को उतना ही पैसा वापस से अपनी बैलेंस शीट में लाना पड़ता है। और यहां पे इसके पास दो ऑप्शन है, अगर बायबैक उसने फ्रेश इशू से करा है यानी शेयर्स को इशू करके करा है, डिबेंचर्स को इशू करके करा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर फ्री रिजर्व्स का इस्तेमाल किया है यानी कि जनरल रिजर्व में से पैसा लिया है, प्रॉफिट एंड लॉस में से पैसा लिया है, तो उतना ही पैसा सी आर में ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले आप शेयर लेते हो, शेयर आ रहा है आपके पास, किससे आ रहा है, शेयर होल्डर से, ठीक है, तो उनको पैसा दोगे, equity share holders to bank. अब आप इसे कैंसिल करोगे, कैंसिल करोगे तो हमारी share capital डिक्रीज होगी, एंट्री क्या होगी, equity share capital account debit. अगर प्रीमियम पर आ रहा है तो प्रीमियम भी डेबिट टू, किससे आ रहा है, इक्विटी शेयर होल्डर से। अगर आपने किसी रिजर्व का इस्तेमाल करके बायबैक किया है तो लाइक जनरल रिजर्व का इस्तेमाल किया है तो general reserve to capital redemption reserve. Buyback आपका बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सॉरी टॉपिक है इस केस में। बायबैक क्या होता है, बायबैक हमारी कंपनी ईपीएस बढ़ाने के लिए करती है, कंपनी के पास ज्यादा पैसा है, कंपनी के पास बहुत सारी कंडीशन है जिसको देख के वो बायबैक करती है। बायबैक करने के बाद रेशियो टू रेशियो वन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। बायबैक के जो शेयर आए हैं वो आपको सात दिन के अंदर कैंसिल करने पड़ेंगे। बायबैक करने के एक साल के अंदर आप दोबारा से बायबैक नहीं कर सकते और बहुत सारे डिफॉल्ट से आपको बचना पड़ता है, ठीक है। तो बायबैक में सबसे पहले क्या होता है, बायबैक में करने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट दे रखा होता है। सबसे पहले आप इन्वेस्टमेंट को बेचते हो, इन्वेस्टमेंट हमारी एसेट्स होती है, इन्वेस्टमेंट बेचेगी तो हमारी कम होगी और नहीं बिकेगी, अगर नहीं बिकेगी प्रॉफिट पे बिकेगी या लॉस पर बिकेगी। जब आप इन्वेस्टमेंट बेचोगे आपके पास पैसा आएगा, एंट्री हो जाएगी bank account debit to investment. अगर फायदे पर बेची है तो bank account debit to investment to profit and loss, घाटे पर बेची है तो bank account debit profit and loss account debit to investment. ये एंट्री हम करते हैं बायबैक वाले केस में। देन बायबैक के बाद ये आपको पूरा सॉल्व दे रखा है कि बायबैक में कौन-कौन सी एंट्री आप कैसे करेंगे, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया हमारा बोनस शेयर। बोनस शेयर का मतलब है कि कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को और शेयर दे रही है, किसमें से दे सकती है, या तो प्रॉफिट एंड लॉस में से, या जनरल रिजर्व में से, या कैपिटल रिजर्व, या सिर्फ कैश में इस्तेमाल होना चाहिए, या सिक्योरिटी प्रीमियम, या सीआरआर। इन सब में से उतना पैसा डाला जाता है जितने वो बोनस टू शेयर होल्डर दे रही है। तो पहले हम ट्रांसफर करते हैं टू बोनस शेयर होल्डर और फिर bonus share holder share capital में ट्रांसफर हो जाता है। इसमें भी सेम रूल है जो कि ऑलरेडी लग चुका है, फ्रेश से करेगा या फ्री से करेगा। ये आपके चैप्टर का मेन पार्ट जिसको हम कहते हैं प्रेफरेंस शेयर। अब प्रेफरेंस शेयर्स क्या होता है, प्रेफरेंस शेयर हम रिडीम करते हैं, रिडीम यानी कि पेमेंट करते हैं। तो जब भी आप प्रेफरेंस शेयर रिडीम करोगे तो उसके लिए सबसे पहले आप देखोगे कि कहीं सिक्योरिटी प्रीमियम तो नहीं है। तो पहले प्रेफरेंस शेयर आपके पास आएगा, आपके पास आएगा तो जाहिर सी बात है share capital कम होगा। एंट्री क्या होगी, preference share capital account debit. अगर प्रीमियम है तो premium on redemption account debit to किससे आ रहा है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर से। उसके बाद आप पेमेंट करोगे preference share holders to bank. उसके बाद जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स जो प्रीमियम पर आए हैं उस प्रीमियम को सिक्योरिटी प्रीमियम से राइट ऑफ करोगे। और अगर आपने पेमेंट करने के लिए कुछ पैसा किससे लिया है, किससे लिया है पैसा, पैसा लिया है अगर आपने फ्री रिजर्व से, तो उतना ही पैसा आप कहां ट्रांसफर करोगे, उतना ही पैसा आप सीआरआर में ट्रांसफर करोगे। बच्चा लोग इस चैप्टर में अंडरराइटर वाला कंसेप्ट और है जो कि आपके कोर्स में रिलेटेड एस्पेक्ट्स वाला जो चैप्टर है उसमें ज्यादा है। तो आप चाहे यहां से करो, आप चाहे वहां से करो, जैसे भी करो कर सकते हो।
ये आपके नोट्स मैंने बनाए हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, जिसमें आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। और उम्मीद है आपका भाई short type revision within 10 to 15 minutes कराने में थोड़ा बहुत हेल्पफुल रहा होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना कि कितना समझ में आया, इजीली क्लियर हुआ या नहीं हुआ, या फिर और भी जो भी दिक्कत है आपको और किस चैप्टर की आपको ऐसा शॉर्ट रिवीजन चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। और कोई डाउट है इस चैप्टर में तो वो भी कमेंट सेक्शन में कर देना। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, खाना पीना खाते रहना, माँ बाप का ध्यान रखना। Tata, bye bye, see you, Gabbar sir, Gabbar army.